Hello friends, welcome to Mission KVS। आज से स्टार्ट हो रही है आपकी series for KVS PRT। Before I start मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये सीरीज़ जो भी हम चलाएंगे वो अलग अलग सब्जेक्ट्स की सीरीज़ चलेगी, उसी पे हम काम कर रहे थे और काफ़ी काम हो चुका है। और काम होने के बाद हमने सोचा कि अब स्टार्ट कर देना चाहिए, because आपका जो Dsssb एग्ज़ाम है उसमें भी ये सारे टॉपिक्स कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो ये मत सोचना कि ये कि ये लेक्चर सिर्फ एक स्पेसिफिक लेक्चर रहेगा, नहीं, जो भी टॉपिक आपको पढ़ाए जाएंगे वो कहीं ना कहीं एसएससी से लेकर यूपीएससी और आपके रीट से लेकर नीट और कहीं आपका teaching एग्जाम वगैरह बहुत सारी जगह पूछा जाता है। मैं साइंस के टॉपिक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको बहुत सारे टॉपिक हमारे यहाँ से ईवीएस, साइंस, इंग्लिश और पेडागॉजी वगैरह इन सब की हम तैयारी कर रहे हैं, बुक्स वगैरह कलेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे स्रोत को इकट्ठा कर रहे हैं ताकि आपको एक अच्छा क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड किया जा सके। तो उसमें थोड़ा तो समय लगता ही है। खैर अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन आने की संभावना पूरी पूरी है, ठीक है। तो हम जनरल साइंस से स्टार्ट करने वाले हैं। मैंने पहले ईवीएस से स्टार्ट करा था रीट के एग्जाम में, वो उसका ठीक ठाक रिस्पॉन्स मिला, मुझे अच्छा ही मिला। अब मैं साइंस से स्टार्ट करूँगा क्योंकि मैं साइंस को इस बार वेटेज ज़्यादा देने वाला हूँ। ये पूरा टॉपिक है मेरे द्वारा कवर किया जाएगा। सबसे पहले मेरी जो टारगेट है वो जनरल साइंस में बायोलॉजी रहेगा। आपको मैंने सिलेबस डिस्कस, डिस्कशन में बताया था कि बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स को बांट रखा है kvs PRT के लेटेस्ट सिलेबस ने, ये वहीं से उठाए हुए एक पेज है, ठीक है। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है Living World, हम इसके से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। Living World के बाद फिर human body, plant life, natural vegetation, याद रहे ये एग्जैक्ट ऐसे के ऐसे ही चैप्टर दे रखे हैं आपके एनसीईआरटी में। तो मैंने एनसीईआरटी से बाहर कदम रखा नहीं है। अप टू टेंथ तक की एनसीईआरटी का मटेरियल उठाया है, लेकिन Living World में कुछ कुछ कंटेंट मैंने ग्यारहवीं की बुक से भी उठाए हैं बायोलॉजी की, क्योंकि उसमें भी चैप्टर दे रखे हैं। तो मैंने ना सब जो ये टॉपिक है आज का Living World, इसको हम कुछ पार्ट्स में करेंगे, एकदम से होच पोच नहीं करेंगे, आराम से भी हमारे पास समय है तो तसल्ली से चलेंगे, कम समय में आपको अच्छी चीज़ें देने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। ये तो ही आगामी रणनीति। उसके बाद Living World टॉपिक में मैं, मैं पहले आपको आज बेसिक इंट्रोडक्शन, क्या क्या चीज़ें हमें पढ़नी है क्या, और वो इंपॉर्टेंट है, पहली वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम ट्रैवल करेंगे आगे की तरफ। हमने मैंने Living World पहले ही पढ़ाया हुआ है, लेकिन उसमें मैंने थोड़ा हल्का ही पढ़ाया था रीट के पर्सपेक्टिव से। अब हम एनसीईआरटी और केंद्रीय विद्यालय संगठन और Dsssb वगैरह के पर्सपेक्टिव से पढ़ने वाले हैं। Living World की स्लाइड में मैंने बहुत सारी नई चीज़ें ऐड की है, काफ़ी सारी नई इन्फॉर्मेशन ऐड की है, उसको पढ़ेंगे। कुछ क्वेश्चंस डाले हैं, कुछ एमसीक्यू डाले हैं, दो चार, वो इंपॉर्टेंट है just to check your knowledge, वो भी हम आज डिस्कस कर लेंगे। पार्ट फर्स्ट रहेगा और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड और अच्छे से स्टार्ट करते हैं। इसके बाद इसको ख़त्म करेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं है, बायोलॉजी अगर आप देखो तो बहुत छोटी है। सबसे ज़्यादा टाइम जो लगने वाला है वो फिजिक्स में लगने वाला है। इसके लिए मैं पैड मंगाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि मेरे को लिखने में आसानी हो फिजिक्स में, ठीक है। आ, बाकी हम और सब्जेक्ट पे भी ध्यान देंगे, जल्दी जल्दी स्टार्ट करेंगे, तो पेशेंस बनाए रखिएगा और इस बार तैयारी नए सिरे से कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक जितना बोला और उसके बाद सीधा स्टार्ट करते हैं। तो Living World पे चलते हैं, ठीक है। Living World हिंदी में कह दो जीव जगत, बात एक ही है, बाइलिंगुअल रहेगी वीडियो। अब Living World की बात क्या होती है? Living world in the sense जहाँ पे जीवन की उपलब्धता हो, वहाँ पे आपको लाइफ देखने को मिले। ठीक है, अगर मैं कहूँ आपसे कि क्या मार्स पर Living World है, तो आपके दिमाग में क्वेश्चन मार्क आएगा, आप डाउट में रह जाओगे कि यार है भी नहीं भी, लगता तो है साइंटिस्ट खोज रहे हैं। लेकिन अगर मैं कहूँ क्या पृथ्वी पर Living World है, <coughs> सॉरी, तो आप तुरंत कहोगे हाँ पृथ्वी पर Living World है, जीव जगत है, क्योंकि हम लोग जीव जगत के ही तो पार्ट हैं। Living World के चक्कर में ही पृथ्वी जिंदा है और पृथ्वी के चक्कर में हम जिंदा है। Living World में हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेकर बड़े बड़े मैमल्स तक सबको डिस्कस करेंगे, यानी सूक्ष्म जीवों से लेकर बड़े बड़े स्तनधारी सबको डिस्कस करेंगे, एक एक चीज़ को डिस्कस करेंगे, कैसे इनको डिवाइड किया गया है, कैसे इसको पढ़ा जाएगा, वो सब डिस्कस करेंगे, कैसे इससे क्वेश्चन बनते हैं ये भी डिस्कस करेंगे। पैटर्न अब ये रहेगा कि कुछ टॉपिक पढ़ाने के बाद उसके कुछ एमसीक्यू डाले जाएंगे अब, ताकि उससे हमें पता चले कि इस टॉपिक से हमने कितना सीखा। याद रहे ये हमारा पैटर्न रहेगा। तो Living World में सारे प्राणी जीते हैं, इकोसिस्टम बनता है, बायोस्फीयर बनता है, वहाँ पे लाइफ बबल होती है, वहाँ पे जीवन बनता है, लोग रहते हैं, तरह तरह के जीव जंतु रहते हैं। अगर आप देखो तो Living World में there are number of diversity, there are hierarchy, hierarchy है, स्तर स्तर है जीवन का, Living World का भी स्तर है। पहले कभी पहले पृथ्वी पर जीवन नहीं हुआ करता था, हिमयुग के बाद यहाँ पे जीवन आना शुरू हुआ, धीरे धीरे हम लोग भी होमो होमोनाइड से सीधा यहाँ पे आप होमो सेपियंस बने, फिर हम इंसान बने और हमारी पूंछ वगैरह भी गायब हुई। तो धीरे धीरे सब में डेवलपमेंट हुआ है। तो Living World एक ऐसी चीज़ है जिसमें डेवलपमेंट धीरे धीरे चलता है। ये तो बेसिक बात है, आप सबको पता है, ठीक है। अब इसके अंदर का कॉन्सेप्ट क्या है वो समझाता हूँ, ठीक है। आपको पता है कि Living World क्या होता है, ऐसी ऐसी दुनिया जहाँ पे जीवन संभव हो, जहाँ पे बहुत सारे जीवधारी जीवन बिताते हों, जीवन यापन करते हो, जीवन के प्रोसेस में बहुत सारी चीज़ें करते हो। अब एक क्वेश्चन उठता है यहाँ पे कि अगर कोई जीव जीवित है या कोई चीज़ लिविंग है, ये हम कैसे डिसाइड करेंगे? एक टेबल और एक पेड़ दोनों लकड़ी के हैं, लकड़ी का टेबल है और लकड़ी का पेड़ है, दोनों में से लिविंग कौन है और नॉन लिविंग कौन है, ये डिसाइड कैसे करेंगे? देयर आर सम कैरेक्टरिस्टिक्स, यहाँ पे कुछ संकेत होते हैं जिनके आधार पर हम तय करते हैं कि Living World में कौन सी चीज़ सजीव है और कौन सी चीज़ निर्जीव है। हमारे आसपास अगर अब आप नज़र घुमा के देखो, अभी आप पढ़ रहे हो, फ़ोन से पढ़ रहे हो, फ़ोन क्या है, एक निर्जीव चीज़ है, ठीक है। अब आप बोलोगे नहीं निर्जीव नहीं है, सजीव है, बात करता ही करता है, वो उसके फीचर्स हैं। But there are some characteristics जिससे हम ये पता लगाते हैं। एनसीईआरटी कहती है कि देयर आर सम कैरेक्टरिस्टिक्स जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि Living World में कौन सी चीज़ सजीव और कौन सी चीज़ निर्जीव है। तो आज इस पर डिस्कशन करते हैं, हमें पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ सजीव है और कौन सी चीज़ निर्जीव है, ठीक है। चलिए देखें, ये है कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग थिंग। ये इंग्लिश हिंदी दोनों में समझा दूंगा मैं। देखो, अगर Living World में, Living World में सिर्फ Living World बोल देने से ये नहीं बताना कि भाई यहाँ पे जीव जंतु रहते हैं उसी को Living World कहते हैं, नहीं, ये बहुत डीप टॉपिक है, इसमें आपको काफ़ी डीप तक जाना पड़ेगा। इसमें आपको Living World क्या होता है से लेकर Living World के एक एक प्राणी किस किस फाइलम में आते हैं, किस किस संघ में आते हैं, ये तक का डिस्कशन करना पड़ेगा। अमीबा किस में आता है, बैक्टीरियाज किस में आते हैं, जैसे ज़्यादातर बैक्टीरियाज मोनेरा में आते हैं, ऑलमोस्ट सारे बैक्टीरिया मोनेरा में आते हैं, ठीक है, और प्रोटेस्टा में प्रोटोजोआ आते हैं। तो ये सब चीज़ें Living World का पार्ट है, हमें पढ़ना पड़ेगा। नाइन्थ क्लास के एनसीईआरटी में चैप्टर है, ठीक है, उससे कंटेंट उठाया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो Living World का कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, क्या क्या संकेत होता है, हम कैसे डिसाइड करें कि कोई चीज़ जीवित है या नहीं। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है एक टेबल लकड़ी का और एक लकड़ी का ही पेड़, इसमें से कौन सा जीव निर्, कौन सा निर्जीव है, कौन सा सजीव है। बच्चे को अगर किसी को पूछेंगे भाई इनमें से सजीव कौन सा है, कौन सा लिविंग है और कौन सा नॉन लिविंग है, बोलेंगे भाई पेड़ लिविंग है क्योंकि ग्रोथ करता है, टेबल ग्रोथ थोड़ी ना करती है। एक बार आपने एक, एक टेबल को शेप दे दी, उसके बाद क्या चार दिन बाद वो बढ़कर बड़ी हो जाती है, ऐसा नहीं है। तो ये कुछ there are number of characteristics which define living difference between living and non living things, ठीक है। लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स में वो अंतर स्पष्ट करते हैं। तो पहला सबसे बड़ा होता है डिफरेंट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। बिल्कुल जो Living World है उसमें डिफरेंट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, संगठन के स्तर होता है। ये मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, दोबारा पढ़ाता हूँ। एक जीव, एक जीव एक एटम से बनता है, फिर उसमें मॉलिक्यूल आते हैं, आ, आ, पहले अणु होता है, परमाणु होता है, फिर अणु बनता है, फिर उसके बाद उससे सेल्स बनती है यानी कोशिका बनती है, फिर उत्तक बनता है, फिर उत्तक से ऑर्गन बनता है, फिर ऑर्गन सिस्टम बनता है, फिर एक ऐसे करके इंसान बनता है, फिर इंसान से एक पॉपुलेशन बनती है, फिर उसकी सोसाइटी कम्युनिटी बनती है, फिर एक इकोसिस्टम बनता है, फिर एक बायोस्फीयर बनता है, और ऐसे करके Living World तैयार हो जाता है। तो there are different level of organisation in living organism. बहुत सारे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में। मेड अप ऑफ सेल, अगर एक जीवित प्राणी है तो उसके अंदर सेल्स होंगी, हम सबके अंदर सेल्स होती हैं, हम सेल्स के द्वारा ही ग्रो करते हैं। अगर हमारे अंदर सेल्स नहीं होती तो हम निर्जीव होते, हमारे अंदर सेल्स हैं तभी हम सजीव हैं, ठीक है। Response to the environment, yes हम इन्वायरमेंट को रिस्पॉन्स करते हैं। फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है और आप सिर्फ एक टी शर्ट में हो हाफ, तो आपको ठंडी लगेगी, आप महसूस करोगे इन्वायरमेंट को कि इन्वायरमेंट में हवा ठंडी है। अब आप कहोगे भाई पेड़ तो ऐसा महसूस नहीं करता, पेड़ को ठंडी लगती है क्या, पेड़ को गर्मी लगती है क्या? लेकिन मैं आपको बताऊं, इन्वायरमेंट को लेकर पेड़ भी रिस्पॉन्स करता है। एक अंधेरे कमरे को बंद कर दो, एक तरफ से रोशनी ला दो, तो पेड़ उसी तरफ अपनी दिशा बदल लेता है। हमने साइंस की साइंस में छठी सातवीं क्लास में पढ़ा है कि जिस तरफ रोशनी होती है उस तरफ पेड़ अपनी दिशा बदल देता है। जड़ें उसी जगह जाती है जहाँ पे पानी मिलता है, जड़ें वहाँ तक पहुँचती है जहाँ तक पानी मिलता है। तो इन्वायरमेंट को लेकर लिविंग थिंग रिस्पॉन्स करती है, नॉन लिविंग थिंग रिस्पॉन्स नहीं करती।
ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। Grow and develop, yes, living thing की एक खास बात यह होती है Living World में कि वो ग्रो करती है और डेवलप करती है, उनमें वृद्धि और विकास देखा जा सकता है। एक बच्चा आपने देखा, वो छोटा है, तो क्या हम पैदा होते ही छोटा रहेगा क्या? धीरे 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 करके वो बहुत बड़ा होता है, उसकी अवस्थाएं आती है, बाल्य अवस्था, पूरे बाल अवस्था, किशोर अवस्था, सीडी में पढ़ते हो ना आप, तो ये सारी अवस्था आती है। ये क्यों आती है? क्योंकि हम ग्रो कर सकते हैं, हमारा कैरेक्टरिस्टिक है। इसके बाद obtain and use energy, yes exactly, हम जो खाना खाते हैं उसका मेन पर्पस क्या होता है? टू गेट एनर्जी, ऊर्जा लेने के लिए हम खाना खाते हैं। अगर हम खाना ना खाएं तो हमारे अंदर ऊर्जा, शक्ति, पावर नहीं रहेगी, हम काम कैसे करेंगे? क्या आप टेबल को खाना खिलाते हो क्या कि ले भाई खा ले? अपनी बाइक को खाना खिलाते हो क्या, ले भाई खा ले खा ले? हाँ, पेट्रोल खिलाना अलग बात है, बट कभी आप उसको खाना खिलाते हो क्या? अपने दरवाजे को तेल पिलाते हो क्या, ले भाई तू पी या तू तेल लगा हैंडसम बन जा? नहीं, ऐसा नहीं होता। Living World की चीज़ों में जो लिविंग सजीव होते हैं उनको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। इससे क्या पता चलता है कि सजीव एनर्जी के लिए खाना खाते हैं, भोजन ग्रहण करते हैं। छोटा छोटा बैक्टीरिया भी तो भोजन ग्रहण करता है, ठीक है। रिप्रोड्यूस, अपने जैसे फोटोकॉपी बनाना, ये काम लिविंग ऑर्गेनिज्म का ही है, ठीक है। अब ये एक डिफाइनिंग फीचर नहीं है, ये एक डिफाइनिंग फीचर नहीं है। डिफाइनिंग फीचर का मतलब समझते हो, जो सब में कॉमन हो। रिप्रोडक्शन पूरे Living World में सब में कॉमन नहीं है। जैसे इंसान बच्चे पैदा करता है वैसे हर कोई बच्चे पैदा नहीं करता। एक मादा और एक पुरुष, यानी एक स्त्री और एक पुरुष जब सेक्स करते हैं उसके बाद जब वो बच्चा पैदा करते हैं तो उन्हीं की संतान पैदा होता है, कोई अलग से पैदा नहीं होता। इंसान ही पैदा होता है, होमो ही पैदा होता है, ठीक है, होमो जाति के लोग ही पैदा होते हैं। लेकिन आपको पता है देर आर सम स्पीशीज, कुछ ऐसी जातियां हैं हमारे समाज में, ऐसी जातियां हैं हमारे इकोसिस्टम बायोस्फीयर में, जो अगर रिप्रोडक्शन करे तो वो कभी बच्चे पैदा कर ही नहीं सकते। आपने खच्चर सुना होगा, वैष्णो देवी जाते हो खच्चर देखा होगा। क्या तुम्हें पता है कि खच्चर खच्चर और खच्चरी जब आपस में संभोग करते हैं तो ये खच्चर पैदा होता है? नहीं, घोड़े और हाथ गधी, घोड़े और गधी जब आपस में रिप्रोडक्शन करते हैं तब जाकर खच्चर बनता है। तो रिप्रोडक्शन सबके लिए एक जैसा नहीं है, ध्यान रखना। तो एक डिफाइनिंग फीचर नहीं है। ग्रोथ भी एक डिफाइनिंग फीचर नहीं है, ध्यान रखना। ग्रोथ कह देते हैं कि डिफाइनिंग फीचर है, बट हाँ कई मामलों में ग्रोथ डिफाइनिंग फीचर है, बस पूरी तरीके से नहीं। खैर इस पर हमें ज़्यादा जाना नहीं है, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको ये जानना पड़ेगा कि अगर हम Living World की बात कर रहे हो तो Living World में लिविंग क्या है। लिविंग वो है जो डिफरेंट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में बटा हो। इसका मतलब विकास के डिफरेंट संगठन के डिफरेंट स्तर में बटा हो। वो एटम से मॉलिक्यूल में बदला हो, मॉलिक्यूल से सेल में बना हो, सेल से उत्तक बने हो, उत्तक से ऑर्गन बने हो, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बने हो, ऑर्गन सिस्टम से पूरा बॉडी तैयार हुई हो, बॉडी तैयार होने के बाद एक इंडिविजुअल बनाओ।
उसके अंदर सेल की मौजूदगी हो, हम सबके अंदर सेल की मौजूदगी है। हम लोगों के अंदर हम हम मल्टी सेल्यूलर पर्सन है। हमारे Living World में यूनिसेल्यूलर और मल्टी सेल्यूलर, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय दोनों जीव पाए जाते हैं। अमीबा एक एक कोशिकीय जीव है जिसमें एक प्रकार की कोशिका पाई जाती है। वहीं हम लोग मानव के अंदर बहुकोशिकीय जीव है, हमें तरह हमारे अंदर तरह तरह की कोशिकाएं पाई जाती हैं, वो अपने अलग अलग तरीके से काम करती हैं, रिस्पॉन्ड करते हुए एनवायरनमेंट को लेकर। बिल्कुल हमें कोई पेल जाए हम रिस्पॉन्स नहीं करेंगे क्या? हमें कोई चाटा मार के चल जाए हम रिस्पॉन्स नहीं करेंगे क्या? वहीं टेबल पे तबला बजा लो तुम, डेस्क बजा लो, तो उस वो रिस्पॉन्स कहाँ करेगा, ठीक है। ग्रो एंड डेवलप, हम ग्रो एंड डेवलप करते हैं। यस, हम ग्रो भी करते हैं, हम डेवलप भी करते हैं। हमारे डिफरेंट लेवल ऑफ डेवलपमेंट होते हैं। हम बाल्यावस्था, फिर पूरे बाल्य पूर्व बाल्यावस्था, बाल्यावस्था, फिर किशोर अवस्था, वृद्ध अवस्था, प्रौढ़ अवस्था, ये सारी फलान ढिमकाना अवस्था से गुजरते हैं। ऑब्टेन ऑफ एनर्जी, हम जो भी खाते हैं उससे हमें एनर्जी मिलते हैं, मतलब हम लिविंग है। अब अगर आप एक टेबल को लकड़ी खिलाओगे तो खिला सकते हो क्या? खाएगा ही नहीं, ठीक है। ये एक फैंटेसी हो गई, ऐसा कुछ होता नहीं है। रिप्रोडक्शन होता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन होता है, ये अपने जैसे और बनाते हैं, याद रहे, ये अपने जैसे और फोटोकॉपी छापते हैं, ठीक है। तुम्हारे दादा दादी, फिर तुम्हारे पापा मम्मी, फिर तुम, फिर तुम्हारे बालक, फिर तुम्हारे बालक के बालक, फिर तुम्हारे बालक के बालक, ऐसे करके बनते हो ना। तो ये है कैरेक्टरिस्टिक लिविंग बीइंग का इन Living World. जीव जगत में अगर कोई जीवित है, कोई सजीव है, तो उसके क्या संकेत हैं कि वो सजीव है, तो ये वो संकेत हैं, ये याद रखना। आगे चलते हैं। कैरेक्टरिस्टिक और लिविंग ऑर्गेनिज्म, जीव जीवित जीवों के लक्षण। अब जो सजीव है उनके क्या क्या लक्षण हैं, मैं पहले ही पूरा चार्ट दिखा चुका, बट एनसीईआरटी में चार मेन दिए गए हैं। ये अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो वो ग्रोथ करेगा, वो अपना ग्रोथ करेगा, वो वृद्धि करेगा, वो बच्चा ही नहीं रहेगा। वो एक स्पर्म और एक जो तुम्हारा अंडा, अंडाशय और अंडाणु और शुक्राणु मिलने के बाद वो सिर्फ एक बालक नहीं रहेगा, वो पैदा भी होगा, पैदा होने के बाद बढ़ेगा भी, उसका जवानी भी आएगी, उसका बुढ़ापा भी आएगा, ठीक है। तो मतलब वो वृद्धि करेगा। उसके बाद रिप्रोडक्शन, प्रजनन भी होगा, रिप्रोडक्शन भी होगा। अगर रिप्रोडक्शन ना होता तो अपनी पॉपुलेशन चाइना को थोड़ी ना पेल रही होती, पार नहीं कर रही होती। रिप्रोडक्शन होगा तभी तो फोटोकॉपी निकलेगी। तो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की एक लक्षण है, ये कैरेक्टरिस्टिक है। इसके बाद मेटाबॉलिज्म, उपपाच्य, एनर्जी का ट्रांसफर करना, एनर्जी का यूज़ करना, ठीक है, कुछ खाना उससे एनर्जी बनाना, जो एनर्जी हमारे को काम आए, हमारे को ग्रो करने में मदद करे, वही मेटाबॉलिज्म है सिंपल भाषा में, ठीक है। एनर्जी को तोड़ना, एनर्जी को जोड़ना, ये मेटाबॉलिज्म है सरल भाषा में। डीप जाओगे तो बहुत गहरा टॉपिक है मेटाबॉलिज्म। फिर कॉन्शियसनेस, चेतना। अगर एक लिविंग है तो उसके अंदर चेतना होगी, इन्वायरमेंट के प्रति, किसी भी चीज़ के प्रति चेतना होगी, कॉन्शियसनेस होगी। अगर हवा ठंडी चल रही है तो आपको एहसास होगा, गर्मी आ रही है तो आपको एहसास होगा। इससे क्या पता चलता है कि आप एक लिविंग हो और एक Living World के एक पार्ट हो, ठीक है, याद रहेगा ये ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक है, इसको याद रखना।
अब इसको थोड़ा सा मैं ना इसको दो चार को इसको रिप्रोडक्शन को डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, इसको और इसको थोड़ा सा डिफाइन कर देता हूँ अच्छे से, बाकी इसके बाद आगे चलेंगे। ये इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है बट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एनसीईआरटी में दिए थे और मैंने इसको उठाया है क्योंकि ये काम के हैं। सारी चीज़ का बेसिक पढ़ेंगे आज। Living World है क्या, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन था ना, आया था ना इसमें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, देखो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, इन सबको डिस्कस करने के बाद ही Living World का बेसिक खत्म होगा, तभी आप Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia पढ़ सकते हो। डायरेक्ट ये नहीं पढ़ना, सबसे पहले ये सब पढ़ना, ठीक है। चलो ये पढ़ा चुका हूँ। ग्रोथ, वृद्धि। Every living organism do internal growth, सभी सजीव प्राणी आंतरिक वृद्धि करते हैं। याद रहे ये एनसीईआरटी में मैंने पढ़ा था, बहुत इंटरेस्टिंग एक एग्जाम्पल भी दिया था उन लोगों ने। अगर तुमसे कोई बोले कि हम ग्रोथ कैसे करते हैं, आंतरिक या बाहरी रूप से, हर कोई बोलेगा हम बाहरी रूप से ग्रो करते हैं क्योंकि दिखाई देता है बाहरी रूप से, लेकिन नहीं, याद रहे लिविंग ऑर्गेनिज्म हमेशा आंतरिक रूप से ग्रोथ करता है। हमारी सेल्स अंदर ग्रोथ करती है तो हम बाहर से ग्रोथ दिखाई देते हैं, तो हमारी बाहर से ग्रोथ दिखाई देती है। अगर हमारी सेल्स अंदर से ग्रो नहीं करते तो हम बाहर से ग्रो नहीं, ग्रोथ नहीं दिखाई देती हमारी, ठीक है। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन का प्रोसेस अलग अलग होता है, ये याद रखना। बहुकोशिकीय जीव जो होते हैं ना, उनमें ग्रोथ अलग होती है और रिप्रोडक्शन अलग होता है। पहले रिप्रोडक्शन होती है, फिर बालक पैदा होता है, फिर उनकी ग्रोथ होती है, ठीक है, याद रहे। लेकिन यूनिसेलुलर यानी एक कोशिकीय जीव में ग्रोथ और रिप्रोडक्शन लगभग एक जैसा होता है। अगर आपने नहीं देखा हो तो मैं दिखा दूँ, ये वही चीज़ है जो मैंने बता दी आपको। यूनिसेलुलर यानी एक कोशिकीय जीव अमीबा, इसमें देखो ग्रोथ हो रही है और साथ ही साथ इसका रिप्रोडक्शन भी हो रहा है, एक से दो भी बन रहे हैं और ये ग्रोथ भी हो रही है ना इसकी, साथ के साथ ग्रोथ भी कर रहा है और रिप्रोडक्शन भी कर रहा है, तो कहीं ना कहीं इनका ग्रोथ और रिप्रोडक्शन का प्रोसेस एक जैसा ही होता है। तो ये बेसिक सी पॉइंट था, ठीक है, याद रखना इसको। मेटाबॉलिज्म, उपपाच्य, मेटाबॉलिज्म को थोड़ा ढंग से समझाता हूँ। ये इसका पिक्चर है, इसको ढंग से देखो। केमिकल एनर्जी को बॉडी के लिए एनर्जी बनाना, हीट निकालना, ऊर्जा का ऊर्जा निकालना, ये मेटाबॉलिज्म है। इसको सिंपल तरीके से कह सकते हैं the chemical process in plant और animal that change food into energy and help them to grow. ये सिंपल है मेटाबॉलिज्म। कोई भी केमिकल एनर्जी को प्लांट हो या ह्यूमन को, प्लांट हो या ह्यूमन हो, उनके लिए चेंज कर देना मेटाबॉलिज्म कहलाता है, ताकि वो ग्रो कर सके। अगर हमें एनर्जी नहीं मिलेगी, प्रोटीन नहीं मिलेगी, तो क्या हमारी मांसपेशियां ग्रो करेगी? नहीं। Metabolism is a very necessary part of our body and our living organisms, ठीक है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए, Living World के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है ये, ठीक है। तो यहाँ तक बेसिक था, ये मैंने आपको समझा दिया। आगे चलते हैं। अब आपको पता है कि Living World में प्राणियों के भी विभाजन हो रखे हैं, उनके खाने के आधार पर भी।
अगर आप इस चार्ट को देखें तो यहाँ पे प्लांट, गॉट, लायन और मैन दिख रहा है। जो प्लांट है, ठीक है, वो स्वपोषी है, अपना खाना खुद बनाता है। लेकिन अगर आप देखो गॉट, अभी यहाँ पे शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी भी आ जाएंगे, ठीक है। हार्बीवोरस यानी गॉट ईट प्लांट्स ओनली, या सिर्फ पेड़ पौधे पे जिंदा रहता है। वही ला-, लायन कार्निवोर है या फिर कार्निवोरस है, ईट एनिमल्स ओनली, बिल्कुल मांस खाता है। कभी शेर को घास खाते हुए देखा है क्या? फिर उधर आ जाता है हम मैन, ऑमनीवोरस, ठीक है, ये क्या करते हैं, eat both plant and animal. इस तरीके से भी हमारा Living World बटा हुआ है। ये छोटा सा बताया मैंने, ये भी इंपॉर्टेंट ही है। अब हमने देखा इंसान अंडा भी खा लेता है, चिकन भी खा लेता है और घास फूस भी खा लेता है, डाइटिंग करता है जब। तो ये भी एक छोटी सी चीज़ थी जो मैंने आपको डाल दी, ठीक है, ये आप ऐसे ही याद रख सकते हो, ठीक है। आपको मैंने बेसिक बता दिया कि लिविंग Living World क्या होता है। अगर Living World में कोई चीज़ सजीव है तो सजीव कैसे है, कैरेक्टरिस्टिक बताओ, तो मैंने सारे कैरेक्टरिस्टिक बता दिए। अब थोड़ा आगे चलते हैं, अब ज़रा डिवीज़न देखेंगे। अब पहले लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ लेते हैं कि अगर <coughs> एक Living World में लिविंग का, जीव का, सजीव का एक कैरेक्टरिस्टिक, एक उसकी विशेषता ये थी कि उसमें लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, यानी वो स्तर में बटा होता है। वो देख लेते ज़रा। ये रहा हमारा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अगर कोई एक पेड़ बना है, या अगर कोई एक इंसान बना है, या अगर कोई एक जानवर बना है, या अगर कोई एक जीवित जीव बना है, ठीक है, तो उसके अंदर कुछ लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होंगे, ठीक है। Living World में बेसिकली प्लांट और एनिमल, मल्टी सेलुलर की ज़्यादा बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। देखो एटम बनता है सबसे पहले, फिर मॉलिक्यूल, फिर ऑर्गेनल, फिर सेल, फिर organ, organ system, organism, population, community, ecosystem, biome, biosphere. Basically हम एक छोटे से एटम से बने हुए हैं, हम एक परमाणु से बने हुए हैं। फिर एक परमाणु, एक परमाणु मिलकर अणु बनाते हैं, फिर अणु के बाद हम बन जाते हैं एक सेल, फिर सेल्स धीरे धीरे हमारी उत्तक बनाती हैं, ठीक, टिश्यूज़ बनाती है, फिर इस टिश्यूज़ से फिर ऑर्गन बनते हैं, यानी अंग बनते हैं, फिर उस ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनते हैं, पूरा तंत्र, तंत्र, तंत्र बन जाता है पूरा, ठीक है। उस तंत्र के बाद फिर बॉडी तैयार होती है, फिर हम अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं। अकेला तो इंसान रह नहीं सकता, लेवल बढ़ रहा है ना धीरे धीरे, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है ना, लेवल बढ़ रहा है, वही बता रहा हूँ, ठीक है। देखो ऐसे हम एक छोटे से एटम से चलते हैं, फिर मॉलिक्यूल, फिर सेल, फिर टिश्यू, फिर ऑर्गन, बॉडी सिस्टम, ऑर्गेनिज्म, फिर पॉपुलेशन बनाते हैं, हम अपनी जनसंख्या बढ़ाते हैं। इंसान ने इंसान की जनसंख्या बढ़ाई है, आप देख सकते हो। उसके बाद कम्युनिटी बन जाती है, जब पॉपुलेशन बन जाती है फिर सबकी अपनी अपनी कम्युनिटी बन जाती है, अलग अलग तरह की कम्युनिटी। फिर उसके बाद इकोसिस्टम बनता है, फिर बायोस्फीयर सबसे बड़ी चीज़ बनती है जो पूरे Living World को अपने अंदर समेटे हुए है, ध्यान रखना। ये वही दोबारा से हायरार्की आ गई।
इसमें दो तरह के स्तर होते हैं, एक निम्न स्तर और एक उच्च स्तर। इस तरीके से हमारा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो रखा है Living World में। हम निम्न स्तर और उच्च स्तर में बटे हुए हैं। हमारे हमारा सबसे पहले हम सबसे पहले एक मानव बन जाते हैं, ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं, ठीक है। एटम से, एक परमाणु से हम पूरा एक इंसान बनते हैं। उसके बाद हमारा उच्च स्तरीय संगठन बनता है, हाई लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बनता है। फिर हम अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, फिर हम अपनी कम्युनिटी बनाते हैं, फिर हम इकोसिस्टम बनाते हैं, फिर बायोम और बायोस्फीयर बनाते हैं। बेसिक थी, छोटी सी बात, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। ये थोड़ा बेसिक पार्ट है। आपको लगेगा कि सर ये क्यों पढ़ा रहे हैं, direct Monera Protista Fungi Animalia Plantae क्यों नहीं पढ़ाते, क्वेश्चन तो उनमें से आते हैं। बट कहीं ना कहीं हमको बेसिक आना चाहिए। बेसिक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कल को आप टीचर भी बन जाओगे तो आपको बच्चों को बेसिक पढ़ाना पड़ेगा, तो बेसिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको सीखो तभी आप आगे समझ पाओगे चीज़ों को, ठीक है। <clears throat> एटम, परमाणु bonded together to make molecule. Atom represent the smallest and most specific unit of the hierarchical structure. देखो सबसे छोटी जो इकाई होती है वो एटम ही होती है, ठीक है। जीव की मौलिक इकाई तो सेल को कहते हैं, क्योंकि सेल से ही एक इंसान बनता है। बट हम हमारी शुरुआत कब से होती है? एक जीव Living World में एक प्राणी बनता कैसे? एक एटम से बनता है। अगर एक एटम ही ना होता तो प्राणी प्राणी बनता कैसे? तो सबसे छोटी चीज़ हो गई एटम। फिर मॉलिक्यूल्स आते हैं। मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं? यौगिक होते हैं जो छोटे छोटे एटम से मिलकर बनते हैं और एक बड़ा सा ऑर्गेनल यानी एक बड़ा सा सेल बना देते हैं, ठीक है। <clears throat> फिर सेल्स, अब उसके बाद सेल बनता है तो सेल यानी कोशिका, कोशिका सबसे रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। Basic unit of structural and functional unit of a person. Cell is the basic and cell is the basic structural and functional unit of life. जीवन की सबसे रचनात्मक या आधारभूत और क्रियात्मक इकाई होती है सेल। सेल नहीं तो इंसान नहीं, ठीक है। अगर सेल नहीं होगा तो आपका टिश्यूज नहीं बनेंगे, टिश्यूज नहीं होगा तो आपका ऑर्गन नहीं बनेगा, ऑर्गन सिस्टम नहीं बनेगा। और अगर आप सेल नहीं होगा तो सेल में तोड़फोड़ नहीं होगी, आपको चोट लगेगी तो उसकी मरम्मत नहीं होगी। जैसे आपकी न्यूरॉन सिस्टम में सेल का मरम्मत नहीं होती, तो अगर आपकी खोपड़ी पे कोई चोट मारे तो आप कभी वहाँ से बच नहीं सकते, ठीक है। अब आपको पता है सेल्स, ये तरह तरह की सेल्स से टिश्यूज बनते हैं और फिर टिश्यूज से इस तरह के ऑर्गन बनते हैं, ठीक है। इसको हम पढ़ेंगे आगे। हमारे में ह्यूमन बॉडी टॉपिक भी है और ह्यूमन बॉडी इस बार मैं बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। इस तरह के देखो छोटे छोटे सेल से उत्तक बन गए, यही उत्तक, यही उत्तक, ये जो उत्तक बने, ये टिश्यूज बने, यही जाके ऑर्गन सिस्टम बना देते हैं, ऑर्गन्स बना देते हैं, यानी आपके तंत्र बना देते हैं बॉडी के, ठीक है। अब लिविंग थिंग्स होती है ना, वो दो Living World में लिविंग थिंग्स दो प्रकार की होती है बेसिकली, अगर कोशिका के आधार पर बांटा जाए। या तो वो एक कोशिकीय होगी यानी यूनिसेल्युलर होगी, या तो मल्टी सेल्युलर यानी बहुकोशिकीय होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपको समझना होगा। एक कोशिकीय जीव का अगर एग्जांपल दे तो पैरामीशियम कार्डेटम, इसको पैरामीशियम कार्डेटम यानी चप्पल जंतु भी कहते हैं, अमीबा, बैक्टीरिया, यीस्ट। अगर बहुकोशिकीय में देखें तो अपना इंसान ही है, इंसान हो गया और जानवर हो गया, ठीक है, ये सब बहुकोशिकीय जीव होते हैं, पेड़ पौधे हो गए, ठीक है, याद रखना।
अब इनका ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है देखो, सेल, फिर टिश्यू, फिर ऑर्गन, फिर ऑर्गन सिस्टम, फिर ऑर्गेनिज्म। बेसिक था ये, आप पढ़ चुके हो मुझसे, ठीक है। दोबारा मैं इसको डाल रहा हूँ ताकि आपका रिकॉल हो जाए। Living World टॉपिक अच्छा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन कैसे बनेंगे ये भी बताऊंगा आपको, ठीक है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मैं बता चुका हूँ, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। ये पिक्चर दोबारा है कि कैसे एक ह्यूमन तैयार होता है, एक छोटे से एटम से हम ऐसे बन जाते हैं सोचो, तो हमारा कितना बड़ा ये सिस्टम बनता है, ठीक है। अब हाई लेवल ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, जब हम पूरे तरीके से इंडिविजुअल मानव बन जाते हैं, उसके बाद हम अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं, फिर तरह तरह की कम्युनिटी बनती है। अब अब मान लो एक एक शेर शेरी तो थोड़ी ना होंगे जंगल में, कम्युनिटी होगी ना अलग अलग, हिरण भी होगा, हाथी भी होगा, सांप भी होगा, बिच्छू भी होगा। फिर एक इकोसिस्टम बनता है, फिर एक बायोस्फीयर बनता है जिसमें सारा लिविंग ऑर्गेनिज्म समा जाता है, Living World समा जाता है, ठीक है, याद रहे। इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। इकोसिस्टम क्या होता है ये समझ लो, बायोस्फीयर क्या होता है ये समझ लो, फिर ये बेसिक जो चीज़ थी वो खत्म पूरी तरीके से, ठीक है। एन इकोसिस्टम, इकोसिस्टम को हम परितंत्र कहते हैं। An ecosystem is a geographic geographic area where plants, animal and other organism as well as weather and landscape work together to form a bubble of life. Ecosystem में सारी चीज़ें मिलकर काम करती है, परितंत्र होता है जो Living World को जन्म देता है। अगर परितंत्र ना हो, बायोस्फीयर ना हो, तो हमारा Living World कभी बन ही नहीं सकता, ठीक है। Living World में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है, लिविंग ऑर्गेनिज्म ज़रूरी होते हैं, वेदर भी ज़रूरी होता है, लैंडस्केप भी ज़रूरी होता है, तभी तो बबल ऑफ लाइफ आता है। पहले के ज़माने में आदि मानव थे, वो विकसित कैसे हुए? जब हिमयुग खत्म हुआ उसके बाद ही तो विकसित हुए ढंग से, ठीक है। बायोस्फीयर क्या होता है? The biosphere is a narrow zone of the earth, पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र है, where land, water, air interact with each other and support life. Ecosystem biosphere के अंदर ही आती है, याद रखना। There are several species of organism that vary in size from microbes and bacteria to large mammals. याद रहे, अगर मैं आपको Living World की बात कहूँ तो इसमें सिर्फ इंसान मौजूद नहीं है, इसमें छोटे से छोटे आपके दही में मौजूद बैक्टीरिया से लेकर बड़े से बड़ा जानवर मौजूद है इसमें, Living World में, याद रहे ये चीज़, ठीक है। अब Living World हमने पढ़ लिया, बायोलॉजी का पार्ट आ जाता है। अगर हम Living World के अध्ययन वगैरह करेंगे तो बायोलॉजी के अंदर ही आएगा। Living World को अच्छे से समझना है, कौन सा जीव किस में जाता है ये समझना है तो बायोलॉजी के अंदर आ जाएगा। तो अब भाई बायोलॉजी के फादर कौन कहलाते हैं? एरिस्टोटल। बहुत कॉम्पिटिशन एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज के इस पेपर, आज के इस क्लास से आप एक नहीं, आप बहुत सारे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। अब बायोलॉजी है वो तीन भागों में बढ़ती है। अगर हम बायोलॉजी का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप तीन तरह से कर सकते हैं। एक होता है बॉटनी। बॉटनी में हम स्टडी ऑफ प्लांट करते हैं और फादर ऑफ बॉटनी जो है वो थी, थी, थियोफ्रस्टस है, याद रहे। Theophrastus is known known as father of plants या फादर ऑफ बॉटनी, ठीक है। जूलॉजी, जूलॉजी के जो फादर हैं वो है एरिस्टोटल। जूलॉजी में हम एनिमल वगैरह के बारे में पढ़ते हैं, प्राणियों के बारे में पढ़ते हैं। और माइक्रोबायोलॉजी, इसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सूक्ष्म जीवों के बारे में पढ़ते हैं और इसके जो फादर हैं वो लुइस पॉस्चर हैं, ठीक है। याद रहे ये फादर्स वगैरह जरूर याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये Living World का ही पार्ट है, ठीक है। सारा कंटेंट, सारा का सारा कंटेंट आपकी एनसीईआरटी की, एनसीईआरटी की नाइन्थ और एनसीईआरटी की इलेवेंथ की बायोलॉजी की बुक से उठाया गया है। नाइन्थ में तो खैर कंबाइंड बायोलॉजी, कंबाइंड साइंस है, बट इलेवेंथ में अलग अलग सब्जेक्ट है, तो मैंने सबसे उठाया हुआ कंटेंट है और ये इंपॉर्टेंट है, कुछ भी मिस नहीं किया। यस, अगर मैं कुछ मिस करता हूँ तो आप comment बॉक्स में comment करके मुझे बताइए, मैं अगली वीडियो में उसको कंबाइन कर दूंगा, उसको जोड़ दूंगा, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं, ठीक है। जीवधारियों में वर्गीकरण, अब हमने Living World पढ़ लिया। अब एक बात बताओ, आप पूरे Living World को एक साथ पढ़ सकते हो क्या? दिक्कत होगी, हमें थोड़ा बांट के पढ़ना होगा। अगर आपको एक कक्षा के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है तो हम एक बार में एक, एक बात बताओ, अगर आपको कक्षा की कोई क्लास है उसके बच्चों के बारे में नॉलेज लेनी है कि भाई इस क्लास में कैसे कैसे बच्चे पढ़ने पढ़ते हैं, तो आप किसी टीचर से बोलोगे भाई ये क्लास कैसी है, तो टीचर बोलेगी क्लास अच्छी है, क्लास बुरी है, पर क्या इससे आपको सारी नॉलेज मिली? नहीं, आपको वहाँ पे अंदर घुसना पड़ेगा, इंटरेक्ट करना पड़ेगा, डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तरह तरह के बच्चों से बांट के उनको अलग अलग कैटेगरीज में बांटना होगा कि कौन बच्चा पढ़ने में कैसा है, कौन कैसा है, कौन किस में कमज़ोर है, किस में अच्छा है, किसकी क्या विशेषता है, किसकी क्या क्वालिटी है, किसमें क्या सिमिलैरिटी है, किसमें क्या डिसिमिलैरिटी है। ऐसे ही Living World है, Living World को हमें हमेशा बांट के पढ़ना है और इसका प्रयास अरस्तु ने किया था पहली बार। अरस्तु ने Living World को दो भाग में बांटा, पहले शुरुआत में तीन भाग में, फिर बाद में दो भाग में, फिर तुम्हारा कैरेलस लीनियस आए, फिर तुम्हारा व्हिटेकर आए, ठीक है, ये सब लोग आए, इन्होंने बांटा और इन्हीं के लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को, इन्हीं के जीवधारियों के वर्ग वर्गीकरण को, क्लासिफिकेशन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म को हमें पढ़ना है। और क्वेश्चन Living World का इसी में से फंसेगा, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पूरे चैप्टर की तीन वीडियो बनेगी मात्र, ठीक है। जीवधारी लिविंग ऑर्गेनिज्म को वर्गीकृत करने का पहला प्रयास यूनानी दार्शनिक अरस्तु, ग्रीक थिंकर एरिस्टोटल ने किया था। उन्होंने लिविंग ऑर्गेनिज्म को उनके आवास यानी हैबिटेट के आधार पर, on the basis of habitat के आधार पर तीन श्रेणी में, थ्री कैटेगरी में बांटा। उन्होंने बोला दुनिया में जितने प्राणी हैं उनको मैं तीन भागों में बांटूंगा। उन्होंने पहले बांटा स्थलचर, लैंड एनिमल जो ज़मीन पर रहते हैं, फिर एक को डाला जलचर एक्वेटिक जो पानी में रहते हैं, फिर एक को डाला नभचर जो हवाओं में विचरण करते हैं, बेसिकली पक्षी वगैरह। लेकिन ये ज़्यादा कारगर साबित नहीं हुआ क्योंकि देखो इसमें कहीं भी आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जिक्र देखने को मिल ही नहीं रहा, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहाँ गए भाई, तो इसमें थोड़ा सा समस्या थी। फिर एरिस्टोटल ने दोबारा दो ग्रुप बांटे, नेचुरल सिमिलैरिटी और नेचुरल डिसिमिलैरिटी, यानी प्राकृतिक समानता और विषमताओं के आधार पर इसने लिविंग ऑर्गेनिज्म को अरस्तु ने दो भागों में बांटा। एक को उसने बोला एनाई एनाइमा, ठीक है, Anima, Anima were those who did not had RBC, ऐसे जीव, ऐसे प्राणी जिनमें रेड ब्लड सेल्स नहीं पाई जाती। और दूसरा था Inima, Inima were those which had RBC, जिनके अंदर रेड ब्लड सेल्स पाए जाते हैं। तो ये अरस्तु का विभाजन था जीवों को लेकर। जीवों को लेकर इन्होंने शुरुआत में विभाजन किया, बाद में मॉडर्न तरीके आए, लोगों ने Living World को अलग-अलग तरीके से तोड़ा और पढ़ने की कोशिश की। याद रहे, Living World को हमें तोड़ के पढ़ना है तभी हम अच्छे से पढ़ पाएंगे। और सबसे अच्छे से पढ़ने का तरीका व्हिटेकर ने दिया था। उन्होंने Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, पूरे Living World को पांच हायरार्की में, पांच फाइलम में, पांच किंगडम में बांट दिया। और इसी को पढ़ने के बाद आपके बहुत सारे पेपर के एग्जाम में क्वेश्चन फंस जाते हैं और वो क्लियर भी हो जाते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान से पढ़ना, ठीक है। वर्गीकी, टेक्सोनॉमी में पढ़-, हमें टेक्सोनॉमी पढ़ना पड़ेगा। Taxonomy is very important thing, ठीक है। Taxonomy is the science of naming, describing and classifying organism and includes all plant, animal and micro organism in of the world. Taxonomic science है नेमिंग की, नाम पद्धति देने की। अब एक बात बताओ, पूरे Living World में बहुत सारे जीव जंतु हैं, अगर सोचो उनका नाम नहीं होता तो हम उनको कैसे आइडेंटिफाई करते? शेर शेर है, हमें कैसे पता उसके नाम से? हाथी हाथी है, कैसे पता उसके नाम से? मैं, मेरा कुछ नाम है, आपका कुछ नाम है, कैसे पता? आपको नाम दिया गया है, आपको नाम पद्धति में शामिल किया गया है, इस वजह से इसके अंदर प्लांट, एनिमल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म सब आते हैं, ठीक है। टेक्सोनॉमी, ठीक है, तरह समय समय पर बहुत सारे जीव विज्ञानियों ने टेक्सोनॉमी यानी वर्गीकी बनाने की कोशिश की है। Modern taxonomy, father of modern taxonomy Carolus Linnaeus कहलाए। ये आपके एनसीईआरटी की बुक में दिया हुआ है, पूछा भी जा सकता है। फादर ऑफ मॉडर्न टेक्सोनॉमी कौन है वर्गीकी के, ठीक है, मॉडर्न वर्तमान वर्गीकी के या आधुनिक वर्गीकी के पितामह किसे कहते हैं? तो हम कहते हैं कैरोलस लीनियस को, याद रखना, फोटो ये है, ठीक है, कैरोलस लीनियस की। 1735 ईस्वी में कैरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक सिस्टमा नेचुरी में 4000 से ज़्यादा लिविंग ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन किया। इन्होंने कोशिश की Living World में जितने भी प्राणी हैं उनको बांटने की, ठीक है। Two kingdom system of classification, द्वि नामकरण पद्धति with Plantae and Animalia kingdom was developed by Linnaeus that include all plants and animal respectively. याद रहे, दो नाम पद्धति, फाइव किंगडम वाला सिद्धांत व्हिटेकर ने दिया था, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैंने आगे स्लाइड में लगाया है। दो नाम पद्धति, द्विनाम पद्धति, इन्होंने बेसिकली पूरे Living World को दो पार्ट में बांट दिया, एक प्लांटी और एक एनिमेलिया, लेकिन अभी भी कहीं माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ढंग से बात नहीं हुई है, ठीक है। तो Living World को इन्होंने कैरोलस लीनियस ने दो पार्ट में बांटा, एक एनिमेलिया और एक प्लांटी। अब कैरोलस लीनियस कौन थे? Father of modern taxonomy. याद रखना, कुछ कुछ एमसीक्यू तो यहीं बना दिए मैंने, वो इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं।
Biologist such as Ernst Haeckel, Robert Whittaker, Carl Woese have tried to classify all living organism into broad categories called kingdom. Kingdom में बांटने का सिस्टम इन्हीं बायोलॉजिस्ट ने शुरू किया और इसमें भी सबसे महत्वपूर्ण जो जीव विज्ञानी है उनका नाम है रॉबर्ट विटेकर। रॉबर्ट विटेकर ने पांच जगत के बारे में सुझाव दिया। पांच जगत में पूरे Living World को, पूरे जीव जगत को बांट दिया, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. और इसको मैं एक एक करके अच्छे से पढ़ाऊंगा with description, with picture, with MCQs and question answer, तो कुछ भी नहीं छूटेगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। The classification Whittaker proposed have five kingdom. अब हम विटेकर का पांच जगत वाला सिद्धांत पढ़ेंगे Living World को, जीव जगत को लेकर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी के और kvs वाले एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन बनाएंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर क्वेश्चन आने की संभावना एनसीईआरटी से है, ठीक है। तो हमें बेस अपना एनसीईआरटी रखना है। तो चलो विटेकर का पांच जगत वाला सिद्धांत देख लेते हैं, जीव जगत को लेकर, Living World को लेकर। इन्होंने पूरे पांच जगत को बांटा था, फाइव किंगडम में बांटा था इन्होंने, मोनेरा, प्रोटेस्टा, फंजाई या फंगी कह लो इसे, प्लांटी और एनिमेलिया, इसमें बांट दिया पूरे जीव जगत को। मोनेरा में ज़्यादातर बैक्टीरिया आते हैं, प्रोटेस्टा में आपका एल्गी वगैरह, यीस्ट वगैरह और प्रोटोजोआ वगैरह आ जाता है। फंजाई में आपका, सॉरी यीस्ट इसमें आता है, फंजाई में आपके फंगी जितने भी तुम्हारे वो नहीं होता क्या, क्या खाते हैं, मैं उसका नाम भूल गया, जो लगे होते हैं इसको क्या कहते हैं, इसका अजीब सा नाम है, मैं नाम ही भूल गया इसका, ठीक है। तो मशरूम, ठीक है, मशरूम वगैरह सारी चीज़ें इसी में आती है, यीस्ट वगैरह, मोल्ड वगैरह, मैं इसको पढ़ाऊंगा अच्छे से। और फिर आता है किंगडम प्लांट और फिर किंगडम एनिमेलिया। याद रहे एक और एक फैक्ट बताता हूँ, ये आपका बैक्टीरिया भी पौधा ही है, ये आपका फन जो फंगी है वो भी एक तरीके का पौधा ही है। ये प्लांटी वर्ग में आना चाहिए था, बट इन्होंने इसको और अलग से बांट दिया पढ़ने के लिए, ठीक है। इसको हम दोबारा प्लांटी वर्ग में पढ़ेंगे, बट हमें Living World को अगर पढ़ना है, अगर हमें Living World में नंबर चाहिए, अगर हमें Living World से आए हुए क्वेश्चन में एक नंबर दो नंबर चाहिए, तो हमें इस पांच जगत को पढ़ना होगा और यही हमारा मेन टारगेट रहेगा। बेसिक मैंने आपको समझा दिया। आने वाली आगामी वीडियो में हम Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, कल जो वीडियो आएगी उसमें हम मोनेरा, प्रोटेस्टा, फंजाई पढ़ेंगे, परसों आएगी उसमें प्लांटी और एनिमेलिया पढ़ लेंगे और हमारे पूरा एनिमल सॉरी Living World खत्म, ठीक है। चलिए, ये फाइव किंगडम थी, किसने दर्शाया इसको? विटेकर ने, याद रहेगा, विटेकर ने पांच जगत 1969 में दर्शाया था। अब किंगडम कैसे बढ़ता है, किंगडम का अब इसकी भी हायरार्की होती है। अगर हमें किसी जीव को बांटना हो, ठीक है, तो उसको बहुत छोटे लेवल से शुरू करना पड़ेगा। सबसे पहले आती है स्पीशीज, जाति।
मेरा पेन वहाँ तक जा नहीं रहा, मैं मार्कर निकालता हूँ। सबसे पहले आती है स्पीशीज, जाति, फिर उसके बाद आता है वंश, फिर इसके बाद आता है कुल यानी फैमिली, उसके बाद आता है गण यानी ऑर्डर, फिर आता है वर्ग यानी क्लास, फिर आता है फाइलम यानी किस फाइलम है, फिर आता है किंगडम, किस किंगडम है, ठीक है। ऐसे ही हमें पूरे Living World को पढ़ना है, याद रहे हमें पूरे Living World को इसी तरीके से पढ़ना है। जैसे मैंने इसमें ह्यूमन वाला लगाया, जैसे सबसे पहले सेपियंस, फिर वंश क्या है उनका होमो, फिर कुल क्या है फिर उनका होमोनॉइड, फिर ऑर्डर क्या है उनका यानी गण क्या है प्राइमेट, फिर किस क्लास में आते हैं मैमलिया, फिर फाइलम कौन सा हो गया कॉर्डेटा, फिर किस किंगडम में आते हैं एनिमेलिया। इसी तरीके से हमें पढ़ना है। फाइव किंगडम को भी छोटे लेवल में बांट के पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। अब एक एग्जाम्पल दिया था आपके एनसीईआरटी में, जैसे मानव है, मानव का मैंने बताया था उसका जो स्पीशीज है वो होमोसेपियन है, फिर उसका जीन जीनस क्या है, वंश क्या है होमो, उसका कुल क्या है होमोनॉइड, फिर वो किस गण में आता है प्राइमेट, फिर वर्ग कौन सा उसका मैमलिया, फिर संघ कौन सा है कॉर्डेटा, ठीक है। इस तरीके से हमें पूरे Living World को पढ़ना है। Living World को समझने का सबसे आसान तरीका उसको किंगडम में बांट के पढ़ना, जगत में बांट के पढ़ना, ठीक है, उसी से आसानी होती है। तो ये एक एनसीईआरटी में एग्जाम्पल दिया था, आप इनको देख सकते हो किसी ना किसी नीट वगैरह वाले बच्चों के एग्जाम में काफ़ी इन सब के कि भाई ये ऐसे पूछ लेते हैं नीट वाले एग्जाम में, पहले अपने लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट बताता हूँ, नीट वालों को ऐसे पूछ लेते हैं मांस का जो मांस का किस हायरार्की में आता है, ऑप्शन दे देंगे कुल, गण, ऑर्डर और ये वंश, तो आपको इस पर टिक लगाना होता है। इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, मैंने देखे थे जब मैं कंटेंट बना रहा था तो, ठीक है। ये मैंने एनसीईआरटी इलेवंथ क्लास से उठाया है, ठीक है, आप इसको देख सकते हैं, इस पर नज़र मार लेना। हमारा जो मेन टारगेट रहेगा वो है ये, हमें अगर Living World ख़त्म करना है तो ये मान लो ये एक शॉर्ट पिक्चर है पूरे Living World की, ये है एक शॉर्ट पिक्चर पूरे Living World की। ये पढ़ लिया Living World खत्म, सारे नंबर आ जाएंगे। कोई भी एग्जाम देने बैठोगे इस टॉपिक से एक भी नंबर नहीं कटेगा, ठीक है। जो ऑर्गेनिज्म होते हैं Living World में, जो जीव होते हैं, सजीव होते हैं, वो पहले दो भागों में बढ़ जाते हैं, यूकैरियोटी और प्रोकैरियोटी, ठीक है। उसके बाद प्रोकैरियोटी में आ जाता है मोनेरा, यूकैरियोटी दो भागों में बढ़ जाता है, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर, एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव। एक कोशिका में आ जाता है आपका प्रोटिस्टा, मल्टीसेलुलर में आ जाता, मल्टीसेलुलर यानी बहुकोशिकीय जीव भी दो भागों में बढ़ जाते हैं, with cell wall without cell wall. याद रहे कोशिका भित्ति मानव में नहीं पाई जाती, कोशिका भित्ति पौधों में पाई जाती है, सेल्यूलोज की बनी होती है। हम में कोशिका झिल्ली पाई जाती है, हम विदाउट सेल वाले, सेल वॉल वाले। अब जो बहुकोशिकीय जीव है वो दो भागों में बढ़ते हैं, with cell wall without cell wall, और ये बढ़ जाते हैं प्लांटी और फंजाई इसमें आ जाता है, और एनिमेलिया विदाउट सेल वॉल वाले में आ जाता है। अब एनिमेलिया भी दो भागों में बढ़ जाता है, एक हो जाता है नॉन कॉर्डेटा और एक होता है कॉर्डेटा। नॉन कॉर्डेटा का सिंपल सा अर्थ है कि इनके जीवन के किसी भी फेज में, चाहे बचपन जवानी कुछ भी हो गया, रीढ़ की हड्डी, मेरु रज्जु, मेरुदंड जो भी आप कहते हो मौजूद नहीं होता। इनमें से किसी में भी आप किसी में भी आप मेरुरज्जु, मेरुदंड या फिर रीढ़ की हड्डी, बैकबोन नहीं पाएंगे, जबकि वहीं कॉर्डेटा कशेरुकी में आप जीवन के किसी ना किसी स्तर में या हर स्तर में रीढ़ की हड्डी पाएंगे। ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। ये प्रोटोजोआ को हम प्रोटेस्टा में पढ़ लेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। तो हमें इस पर इस पर फोकस करना है। ये सारा खत्म करते ही हमारा Living World खत्म हो जाएगा। ये बेसिक मैंने आपको बताया, इसको याद रख लेना। हम जैसे नॉन कॉर्डेटा में Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nematode, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, इसको पढ़ेंगे, ठीक है। कॉर्ड कशेरुकी में मत्स्य, एम्फीबियन, सरीसृप, एव और स्तनपायी मैमलिया को पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे इसको। इसमें एग्जाम्पल्स प्लस क्वेश्चन भी डालूंगा, याद रहे। आगे की स्लाइड जो मैंने बनाई है उसमें मैंने शुरुआत की स्लाइड में क्वेश्चन डाले हैं आपका नॉलेज चेक करने के लिए, जो हम सेकंड क्लास लेंगे इसकी, और लास्ट में भी डाले, ठीक है। तो ये हमारा मेन पर्पस रहेगा, यही Living World है, यही ये जो आपके सामने पिक्चर प्रदर्शित है यही Living World है। मेरे दोस्तों इसको खत्म कर दोगे Living World खत्म हो जाएगा, हम करवाएंगे खत्म, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस है उसको बताता हूँ। लिविंग ऑर्गेनिज्म शो जीव जीवित या सजीव दर्शाते हैं, यानी इसमें से क्या क्वालिटी है जो सजीव दर्शाते हैं। ऑप्शन आपके पास है, इसका आंसर मैं बताऊंगा बट आपको भी बताना है, ठीक है। Self replication and self regulation, स्व प्रतिकृति, खुद की नकल और स्वनियमन, यानी एक वो खुद की नकल बनाते हैं और सेल्फ रेगुलेशन यानी खुद पे कंट्रोल वगैरह कर लेते हैं। एव्यूलेशन, ठीक है, एवोल्यूशन, ठीक है, यानी वृद्धि, वो वृद्धि करते हैं। Response to external stimuli, stimuli, response to external stimuli, बाहरी उत्तेजनाओं की प्रतिक्रिया करते हैं, यानी बाहर से जो भी स्टिमुलस आता है उसके प्रति रिस्पॉन्स देते हैं। ऑल ऑफ अबव, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म मैं आपको बता दूं ये सारे काम करते हैं। Living World में लिविंग ऑर्गेनिज्म स्व प्रतिकृति यानी खुद की नकल यानी रिप्रोडक्शन करते हैं और खुद पर कंट्रोल करते हैं, खुद को मेंटेन भी करते हैं, वृद्धि भी करते हैं, बाहरी उत्तेजनाओं अपने इन्वायरमेंट के प्रति रिस्पॉन्स भी देते हैं, यानी ये सारा इसका पार्ट है। एक क्वेश्चन और है, mark the correct statement from the following, निम्न में से सही कथन को चिन्हित करें। अरे यार इसका तो मैं आंसर ही दे के बैठा हूँ, सॉरी आंसर ही दे दिया, कोई बात नहीं, चलो कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन भी है और आंसर भी है। इसका एनिमेशन लगाने भूल गया, एक मिनट रुकना जरा, अगले वाले पे लगा रखी हूँ मैं। खैर इसका आंसर दे दिया, कोई बात नहीं। इसमें से सही स्टेटमेंट को मार्क करना है, ये Living World को लेकर एक स्टेटमेंट है, ये बेसिक है, अगर इन क्वेश्चन को क्लियर कर दोगे बेसिक आपका क्लियर हो जाएगा। फिर हम सीधा बढ़ेंगे जो मैंने आपको चार्ट दिखाया था, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, इसको खत्म करेंगे, Living World खत्म। Growth in living organism is from inside, जीवित जीवों में वृद्धि अंदर से होती है, ठीक है। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है। पौधे बढ़ते हैं लेकिन केवल एक निश्चित उम्र तक, ऐसा नहीं है, पौधे बहुत लंबे बढ़ जाते हैं। केवल जीवित जीव बढ़ते हैं, ऐसा भी केवल जीवित जीव बढ़ते हैं, ओनली लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो, ऐसा भी नहीं है। अब ऐसा क्यों नहीं है?
आप आप बोलोगे भाई टेबल थोड़ी ना बढ़ती है, लेकिन आपने पता है एक रेत रेत का टीला देखा है, एक एनसीईआरटी में एग्जाम्पल था, एक रेत का टीला है, हवा चलती है उसके ऊपर और रेत जमती जाती है, तो वो भी ग्रो कर रहा है ना, है ना, उसके ऊपर रेत का टीला बढ़ गया ना, तो वो भी तो ग्रो कर रहा है। तो ये ऑप्शन गलत है। इसका सही जो आंसर है वो है growth in living organism is from inside. जीव, जीवित जीवों में जो वृद्धि होती है वो अंदर से होती है, ये ध्यान रखना। ये मैंने इसका आंसर दे दिया, इंटरेस्ट ही खत्म हो गया सारा, पता नहीं दिमाग कहाँ था, इसका ऑप्शन ही मैंने लगा दिया, पर कोई नहीं, ये क्वेश्चन आप याद रखना, ठीक है। एक क्वेश्चन और है, the term phylum was coined by, phylum शब्द किसने दिया? लीनियस, कुवियर, हेकेल और थियोफ्रास्टस, इसमें से किसने फाइलम शब्द को दिया? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका हेकेल। हेकेल ने फाइलम शब्द को दिया, ठीक है। विटेकर ने पांच नाम पद्धति दी थी, पांच जगत के बारे में, और हेकेल ने क्या दिया था आपका फाइलम शब्द दिया था। कैरलस लीनियस सिस्टमा नेचुरी के लेखक, इन्होंने द्विनाम पद्धति को अपनाया, और थियोफ्रास्टस बॉटनी के फादर, फादर ऑफ बॉटनी। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बस इतना खत्म कर दिया आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो, एनर्जी लो लगी हो तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। कोई दिक्कत हो, कोई, क्योंकि काफ़ी समय बाद क्लास स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो एकदम से एनर्जी बनाएंगे धीरे धीरे करके, बढ़िया बढ़िया क्लास लेंगे, टेंशन मत लो। आपके लिए तरह तरह की बुक खोज रहे हैं ताकि अच्छा कंटेंट बने, ठीक है। सजेशन भी देंगे आपको बुक्स को लेकर। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, आप comment सेक्शन में comment कर सकते हो। कुछ समझ में ना आया हो कि सर जी ये ऊपर सर के ऊपर से गया, मुझे समझ में नहीं आया, तो मैं उसकी स्पेशल स्लाइड अगले वीडियो में लगाऊंगा आपको समझाने के लिए। हमारी तरफ से इतनी कोशिश होगी वो पूरी करेंगे। और आज ऑफिशियली kvs PRT की तैयारी प्रारंभ हो चुकी है, श्री गणेश हमने कर दिया। तो याद रहे, कोई क्वेश्चन हो comment बॉक्स आपके लिए खुला है, टेलीग्राम पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वहाँ पे आप, आपका मैसेज मेरे तक आ जाता है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कर देते हैं मैसेज, तो टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो, comment बॉक्स में मैसेज कर सकते हो, हम रिस्पॉन्स देते हैं। दूसरा, अगर आपको कोई डाउट दिक्कत हो आप तो आप टेली आप comment सेक्शन पे पूछ सकते हो, हम उसका आंसर दे देंगे। कोई डाउट हो, कोई चीज़ गलत लगी हो, आप बेफिक्र बोल सकते हो, हम शर्माएंगे नहीं कि अरे बच्चे ने ऐसा क्यों बोल दिया, हम उसका रिस्पॉन्स करेंगे। कुछ समझ में ना आए हो, आज की वीडियो में कुछ ऊपर से गया हो तो आप मेरे को बोल देना, मैं comment सेक्शन से comment को पढ़ के उस बच्चे के लिए दोबारा स्लाइड लगा सकता हूँ अगली वीडियो में। तो मेरी तरफ से पूरी तैयारी रहेगी, आपको भी तैयारी करनी है, बस अपना साथ देना, हम लोग अच्छे से kvs PRT की तैयारी करेंगे। Thanks for watching, video को देखने के धन्यवाद। ये था पार्ट वन, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जल्दी मिलेंगे, बाय।